ओम नमो भगवते वासुदेवाय। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बहुत ही ज़रूरी जानकारी आपसे शेयर करने वाली हूँ और वह है आमलकी एकादशी व्रत के बारे में, जो कि 20 मार्च को हो रही है। फागुन माह के शुक्ल पक्ष की यह एकादशी सभी प्रकार के सुखों को देने वाली होती है। भगवान श्री हरि वैसे भी एकादशी का व्रत करने वाले सभी भक्तों के ऊपर बहुत अधिक प्रसन्न होते हैं, लेकिन यदि आपने एकादशी के दिन इन छोटे छोटे से विशेष कार्यों को कर लिया, तब इससे आपके जीवन की सभी प्रकार की समस्याएँ धीरे धीरे समाप्त हो जाएँगी। आइए जानते हैं वो छोटे छोटे से उपाय क्या हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे और आप सभी के उत्तम भविष्य की कामना करते हुए आज का ये वीडियो स्टार्ट करती हूँ। साल 2024 में 20 मार्च को आमलकी एकादशी, जिसे कि बहुत जगहों पर रंग भरी एकादशी के नाम से जाना जाता है। पद्म पुराण के अनुसार जो मनुष्य इस एकादशी का व्रत करता है, आमलकी एकादशी को भगवान श्री हरि की पूजा आराधना करता है, दान करता है, जप तप करता है, उसे सैकड़ों तीर्थ करने का जो पुण्य फल होता है वह सिर्फ इस एकादशी को करने से ही प्राप्त हो जाता है। पद्म पुराण के अनुसार जो मनुष्य आमलकी एकादशी का व्रत करता है और जागरण करता है, उससे हजारों यज्ञ करने से जो पुण्य फल की प्राप्ति होती है वह सिर्फ इस एकादशी को व्रत करने से ही प्राप्त मनुष्य को हो जाता है। ऐसे में यह एकादशी का व्रत तो बहुत अधिक विशेष है। देखिए, वैसे तो हर एकादशी बहुत अधिक महत्वपूर्ण होती है। एकादशी का व्रत करने से मनुष्य के जीवन सफल हो जाते हैं, सार्थक हो जाते हैं। कहते हैं यदि वैवाहिक जीवन में किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या चल रही हो तब इसमें कुछ विशेष कार्य जरूर करने चाहिए। वैसे भी आमलकी एकादशी व्रत में आंवले के वृक्ष की विशेष रूप से पूजा अर्चना की जाती है। भगवान श्री नारायण का इसमें वास होता है। इस दिन आंवले के वृक्ष में जल, दूध, पुष्प, अष्टगंध और चंदन जरूर समर्पित करना चाहिए। धूप दीप समर्पित करना चाहिए। थोड़ी देर आंवले के वृक्ष की छांव में अवश्य ही व्यतीत करना चाहिए। इससे निरोगी काया की प्राप्ति होती है, जीवन में सुख शांति होती है, वैवाहिक जीवन में स्नेह बढ़ता है, प्यार बढ़ता है, भगवान श्री हरि और माँ लक्ष्मी की कृपा की प्राप्ति होती है। इस दिन हमें आंवले के वृक्ष की जड़ में यानी वृक्ष की छांव में बैठकर कुछ न कुछ भोजन अवश्य ही ग्रहण करना चाहिए, कोई न कोई प्रसाद अवश्य ही ग्रहण करना चाहिए। भगवान श्री हरि कहते हैं यदि ये कोई भी व्यक्ति स्वस्थ अपने शरीर की कामना रखता है, निरोगी शरीर की काया वह प्राप्त करना चाहता है, तब आंवले के वृक्ष के नीचे बैठ करके भोजन अवश्य ही करना चाहिए। आंवला का वृक्ष जो है कलयुग में अमृत के समान माना जाता है, इसलिए यह कार्य करना बिल्कुल ना भूलें। अब जानते हैं इस दिन किए जाने वाले विशेष मंत्र जप के बारे में। वैसे तो भगवान श्री विष्णु का कोई भी मंत्र आप उठा करके इस दिन जाप कर सकते हैं, ध्यान कर सकते हैं, स्मरण कर सकते हैं, लेकिन विशेषकर ओम दामोदराय नमः मंत्र का जाप करना हर प्रकार के सुखों को देने वाला होता है। मानसिक रूप से उठते, बैठते, चलते, सोते, जागते ओम दामोदराय नमः मंत्र का जाप जरूर करें और भगवान श्री हरि की कृपा की प्राप्ति करें। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये जानकारी आप सभी को बहुत अधिक पसंद आई होंगी। जानकारी पसंद आई हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगले वीडियो में हम नई जानकारी के साथ फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।